हेलो फ्रेंट्स मिया नाम है सेंडी और आप देख रहे हैं ज्यान विद्धान दोस्तों बिजली तो हर घर में आती है और उसका स्वाल भी हम बखू भी करते हैं चाहे वो बल बलाना हो मोबाइल चार्ज परना हो या तीजी देखना इपनके आपने कभी सोचा है कि बीजली बनाती कैसे हैं और हम इसी बारें बात करेंगे कि बीजली बनाने के पांच तरीचे है 2. ट्र linie बनाने teil के पहादे घराने के 5 तरीके हैं थर्माल एनरье ओप फिरल्वर्वर एनर्जी नुक्लियिए नेरजी सोलर एनरgy विल्ट एनर्ज चलिए बते कर सका है थर्मल एनरजी के बारे में थर्मल एनरजी में में रॉता है कोल या फिर नाचरल गैस को दिलाए जाता है जिसकी गर्मी से पानी को गरम के जाता है तकि उसमें सिर्फी या निभाब पैदा हो सकते हैं तीर अपने दबाब से त्रीम टर्बाइन को गुंआ देती है इसके पानी को एक पतले से पैसिज के दौरान नीचे गरिया जाता है। पैसिज के अंक में स्टील टर्बाइन्स लगे होती है। जो पानी के फोर्स इस वजह से घूमती है। जिससे जनरेटर एक्टिवेट होता है और बिगली बनती है। फिर आता है nuclear energy। दोस्तों, nuclear energy का इक मेंisme material है जिसका नाम है uranium। uranium एक radioactive element है जिसको दो या बहुत से ज्यादा भागों में तोड़ा जाता है। इस प्रोसेस का nuclear friction कहते है। इस प्रोसेस के दारान बहुतत अरीट ही पज्डीश होती है, उस रीट का स्तमाल पानी तब तक जब तक उससे स्टीम ना निकले, स्टीम अपने दवाग से स्टीम टर्बाइन को भूहा देती है, इसके बेली बनती है, यह प्रोसेस लगभग थर्मा नर्जी का ही प्रसक है, फीड जिनरेशन के बाद, क्योंकि नुप्लियर पार प्लान से कोई इंधन जलता नहीं इसलिए इसमें कोई भी greenhouse gas जैसे carbon dioxide, methane, nitrous oxide, ozone etc. नहीं बनती, और इससे कोई pollution नहीं होता, इसको इसी कायर से clean energy कहा जाता है, दोस्तों अब बात करते हैं, solar energy के बारे में, solar energy में सूर्च की जर्मी का इस्तमाल होता है, इस काम के लिए solar cell का इस्तमाल होता है, जब solar cell पर सूर् अगर आप अपने घर्मी अब्साप कर लेता है, और उससे वो बिजली बादेता है, आज कर solar energy का यूज घरों में तेजी से वरता जा रहा है, और इसका यूज आज के टाइम से बिजली का बिल्ड कम कर सकता है, अगर आप अपने घर में solar panel लगवाते हैं, जो की group of solar cells होता ह गोनियनने घर कर सकते हैं, आप अपने घर कर सकते हैं, गूल्यैनाय जी कर सकता है, जहां पर हवा का से खंव masih कर सकता है, पर वह जाँ जाँ कर सकता है। इसे पहले समझते हैं कितने तरके होते हैं, कंजीमर दो तरके होते हैं, एक होता है डिवेस्टिक कंजीमर और एक होता है इंडस्ट्रियल कंजीमर ऐसे की सैक्रीज, विलिंग या फिर रेल्डे दोसो जन्रेशन कंपनी का बिलि बनाती है, तो वो यह पर 220 केवी, 440 केवी, 880 केवी जा 1760 केवी में बिलि बनाती है, लेकि यह इतना ज़्यादा बोल्टी होता है कि इसको डियर्टली हम कहीं इस्तिमाल ने का सकते हैं, अगर हम डियर्टली इसको अपने घर मिलेंगे, तो ह हमारे घर के जादा समानता सुफी जाएंगे, इसलिए कि बिलि की डिलिवरी होती है, तो जन्रेशन के लेकर कंजियूमर तक पहुचाने में दो कंपनियों को काम होता है, एक होती है ट्रांस्मिशन और इक होती है डिस्ट्रिबुशन, यह ट्रांस्मिशन कंपनी होती है, उसका यह काम होता है कि वह जन्रेशन कंपनी से डिस्ट्इबुशन कंपनी तक बि mensen पहुंचा है लेकिन इस इसास उसको इसी फ्लो में गिलिवरी सब्यों को पहुचाना होता है, जिस फ्लो में गिलिक बील्च सो स्ब्सक्रिबिग पाज Seems यह transformers रो होते हैं जिनकी मुझद से voltage रोप कम जागा या फिर maintain के चाथकता है तो अगर 440 kv में या 880 kv में really abuse होई है उसको distribution तक उसी flow में उसी voltage के साथ बेड़ी बाचाने के लिए transformers का अस्मार होता है यह transformers जगए जगए लगा जाते हैं अब जब बील्डी distribution तक पहुँच लिए तो distribution कंपनी का काम होता है कि वो उसे consumer तक पहुचा है तो consumer तक पहुचाने के लिए भी distribution कंपनी अपने transformers लगाती है कोई consumer जो है जैसे हम लोग और industrial consumer जैसे साक्टी जैसे हम लोग 440 KV या 880 KV की बील्डी तो इस्तमाल करेंगे नहीं हम लोग तो तो तभी voltage वाली बील्डी इस्तमाल करते हैं तो उसके लिए हमाई लिए अलग तरिके का एक transformer लगा जाता है domestic area के पास जो domestic area होगा जहां बील्डी भेजनी होगी वहाँ पे अलग तरिके के transformer लगता है उस transformer का इस्तमाल बील्डी का voltage कम करने के लिए और उसको वही पे maintain करने के लिए किया जाता है तभी हम लोग को same flow में कम voltage में बील्डी नीती है उतना कि हमाई लिए sufficient हो कि हम काम कर सकें इसी तरह जब industrial consumer यासी railway के पार बील्डी पहुचाए जाती है तो उनके लिए अलग तरकी का एक transformer लगा जाता है जो उस flow में बील्डी को maintain करता है जिसमें उनको चाहिए उनको high voltage की बील्डी चाहिए होती है railway में तो जाने के हैं कि metro या electric train जो भी है जो चलती है उनको high voltage की बील्डी चाहिए होती तब हो चल पाएंगी उसके लिए उसी तकार का transformer लगा जाता है और उसी transformer का इस्तिमाल फिर क्या जाता है ताकि बील्डी का flow maintain रहे voltage भी maintain रहे और उसी voltage में बील्डी इनको मिलती रहे और 4th largest consumer है electricity का इसी के लावा मई 2018 तक सबसे अगर LED lights और कहीं इस्तिमाल हुई है तो वह हमारा भारत है इसनी अगर LED lights किसी देश में इस्तिमाल नहीं हुई है कि हमारे भारत में हुई है इसके लावा दोस्तों मई 2018 तक भारत में total installed capacity थी 360 GW जिसका thermal energy 34% hydrogen energy 24% nuclear energy 2% and solar and wind energy 12% तो आज में लिए इतना ही दोस्तों अगर वीडियो पहन नहीं तो लाइप, शेर और सब्सक्राब जरू करिएगा थांक्स वाचिए